हेलो स्टूडेंट्स तो चलिए आज भी हम एक नई टेबल लाए हैं आपके लिए। कौन सी है कि यहाँ पर हमें सैलरी का एचआरए निकालना है। आपने एचआरए तो सिंपल लॉजिक से निकाला होगा कि जितनी सैलरी होगी उस पर कितना परसेंट हमें एचआरए मिलता है। अब हम अलग अलग सैलरी के हिसाब से अलग अलग एचआरए निकालते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इक्वल प्रेस करना है। यहाँ पर इफ़ का लॉजिक लगा के जो हाईएस्ट सैलरी दी हुई है आपके जिस भी कैंडिडेट की है उसकी रेंज देना। यहाँ पर आपको ग्रेटर देन इक्वल्स जितनी भी आपकी सबसे ज़्यादा सैलरी है वो डाल देनी है। उसके बाद कॉमे का प्रयोग करके आप उस सैलरी पर कितना परसेंटेज मतलब कितनी एचआरए देना चाहते हो, मान लो आपने यहाँ पर डाल दी, फिर से कॉमा का प्रयोग करना है और फिर से इफ़ का लॉजिक लगाना है, फिर ब्रैकेट स्टार्ट दोबारा से कंटिन्यू सी सैलरी की रेंज ग्रेटर देन इक्वल्स, अब उससे थोड़ी सी कम सैलरी की वैल्यू डालेंगे कि जो भी आपकी संख्या होगी वो डालेंगे। यहाँ से कॉमा करके दोबारा से हमें सैलरी की रेंज मल्टीप्लाई, अब उस सैलरी को आप कितना एचआरए देना चाहते हो इंटू में यहाँ डाल देंगे उतनी परसेंट का एचआर। सिंपली फिर दोबारा से यही लॉजिक रिप्लेस करेंगे, इफ़ ब्रैकेट स्टार्ट दोबारा से सैलरी की रेंज ग्रेटर देन इक्वल और जितनी भी सैलरी आपने ली है वो ले लेंगे। कोमा का प्रयोग करके यहाँ पर कोमा लगा के आपने दोबारा से सैलरी एड्रेस सैलरी का देना है इनटू में जितनी भी आपने यहाँ पर देखो पंद्रह परसेंट डाली है, कोमा दोबारा से इफ़ ब्रैकेट स्टार्ट सैलरी की रेंज ग्रेटर देन इक्वल्स, अब यहाँ पर डाल दो आप सैलरी, फिर से कोमा दोबारा से सैलरी की रेंज, अब यहाँ पर आपने मान लो हमने यहाँ पर टेन परसेंट दे दिया। अब जितनी बार भी लॉजिक लगाया है उसको क्या कर देंगे, क्लोज कर देंगे जितनी बार भी लगाओगे, और एंटर प्रेस करेंगे। अब आप यहाँ से इन सबको क्या कर लेंगे, ड्रैग कर लेंगे। अब आप देख रहे हैं हर एक सैलरी पर अलग अलग एचआरए निकल कर आ रहा है। हर एक बंदे का अलग अलग आपको सैलरी के हिसाब से अलग अलग H R A. Thank you students, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and more.